Very good morning my dear student, my name is Mukesh Vishwakarma और आज मैं आपको पढ़ाऊंगा How The Leopard Got Its Claws. इस चैप्टर को मैंने लगभग काफ़ी कुछ कंप्लीट करवा दिया है और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ब्रीफिंग दूंगा कि इसमें क्या है, इसके अंदर क्या है। सभी जानवर जो हैं वो जंगल में रहते हैं और अब तक जो है, अ, शेल्टर बिल्टअप की बात चल रही है, उनको शेल्टर बनाना है तो इसमें सब कोऑपरेट करते हैं। डक और बैबून जो है वो बैठा हुआ है, वो बोलता है कि ज़रूरत है भी और नहीं भी, और डॉग जो है इसमें काफ़ी अपोज करता है इन सारी चीज़ों का और बोलता है कि we are wasting our time, हम हमारा समय बर्बाद कर रहे हैं। Those who need a shelter should build it, जिसको वाकई शेल्टर की ज़रूरत है वो क्या करे, उसे बना ले। I live in a cave, मैं तो एक केव में रहता हूँ, एक गुफा में रहता हूँ। It is enough for me, और मेरे लिए ये काफ़ी है। देन ही वॉक अवे, और उसके बाद वो वहाँ से आगे बढ़ जाता है। The duck followed him, duck जो है उसे फॉलो करती है और चली जाती है वहाँ से। Does anyone, anyone else want to live, क्या कोई और जाना चाहता है? Asked king leopard. King leopard बोलता है। No one answered और made a move to go, नहीं किसी ने जवाब दिया और ना ही कोई आगे बढ़ा। Very well said king leopard, बहुत अच्छा किंग लेपर्ड बोलता है। Let's rest of us build the village hall, चलो हम बचे हुए लोग क्या करते हैं, विले-, विलेज हॉल को तैयार करते हैं। देखिए यहाँ पर सारे एनिमल्स जो हैं वो अपने अपने हाथों में अलग-अलग सामान लेके आगे बढ़ रहे हैं ताकि इनके लिए शेल्टर बनाया जाए। The animals soon scattered about to find the building materials. इसके बाद क्या हुआ, सब अपने अपने डायरेक्शन में बिखर जाते हैं। क्यों? क्योंकि उन सबको बिल्डिंग मटेरियल इकट्ठा करना होता है। The tortoise copied the pattern on his back. क्या करता है, सब अपने टॉर्टोइज भी अपने बैक पर क्या है वो मटेरियल लाद लेता है पीठ पर। And made the plan of a roof, और क्या करता है, रूफ का प्लान करने लग जाता है। The giant rat and mouse dug the foundation, और इसके बाद में जो चूहे और सब वहाँ पर रेट जो है वो तीखे मुँह वाले चूहे ये सब क्या करते हैं वहाँ पर फाउंडेशन को खोदने का काम करते हैं, जो नींव रखी जाती है उसको बनाने का काम करते हैं। सम एनिमल्स ब्रॉट स्टिक्स, कुछ एनिमल्स जो वहाँ पर क्या लेके आए, स्टिक्स। सम रोप्स, कुछ वहाँ पर रोप्स लेके आए। अदर्स मेड रूफ्स मैट, और दूसरों ने क्या बनाया, रूफ मैट बनाया। As they built the house they sang many happy songs. जैसे ही उनका घर बनता जा रहा था तो बहुत ही सॉन्ग्स को गा रहे थे, काफ़ी खुश थे वो। They were also told many jokes, और काफ़ी जोक्स भी पास कर रहे थे, जोक्स मार रहे थे। ऑल दो मतलब यद्यपि they worked very hard, everyone was merry, everyone was happy. After many weeks they finish the building. काफ़ी सप्ताह लगे और उन्होंने अपनी बिल्डिंग ख़त्म कर दी। It was a fine building, the animals were pleased with it. काफ़ी अच्छी बिल्डिंग थी, सभी जानवर खुश थे। They agreed to open it with a very special meeting. खास मीटिंग पर इसको इनोग्रेट करना चाहते थे और इसको ओपन करना चाहते थे। तो डियर स्टूडेंट, इससे आगे की स्टोरी हम कल पढ़ेंगे। आज के लिए थैंक यू वेरी मच।